हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही simple, tasty and easy mutton curry. क्या हुआ, देख के मुंह में पानी आ रहा है? तो चलो अब बनाते हैं Mutton Curry. मैं हाफ के जी Mutton बनाने वाली हूँ। उसके लिए मैंने 250 ग्राम प्याज को कट कर लिया है, थोड़ा सा लहसुन लिया है, थोड़ा अदरक, मिर्च मैं ग्रीन यूज़ करती हूँ इसलिए ग्रीन लिया है, आप जो यूज़ करते हो आप वो ले लेना। मसाले में मैंने थोड़ा सा गरम मसाला खड़ा लिया है, दो तेज़पत्ता, थोड़ा सा नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, काली मिर्च और जीरा पाउडर और मीट मसाला। सबसे पहले मैं लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को पीस लूँगी। उसके बाद मैं कुकर में एक गिलास पानी डालूँगी। जो प्याज मैंने कट करके रखा था वो उसमें डाल दूँगी। साथ में Mutton को भी अच्छे से धो करके उसमें डाल दूँगी और साथ में थोड़ा नमक और हल्दी डाल दूँगी। अब ढक्कन लगा करके मैं इसे एक सीटी होने तक पकाऊंगी। अब जब तक सीटी लगता है तब तक मैं मसाला भून लेती हूँ। तो मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। अब तेल गर्म हो गया है तो मैं इसमें तेज़पत्ता और खड़े गर्म मसाला डाल दूँगी। अब ये हल्का लाल हो गया है तो जो मैंने मसाला पीस के रखा है वो इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसमें सारे मसाले डालूँगी। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा और काली मिर्च पाउडर, और सभी को अच्छे से मिक्स कर दूंगी और 10 मिनट तक इन्हें अच्छी तरह से सीम में करके भूनूंगी। 10 मिनट हो चुका है और मसाला भुन गया है तो मैं अब इसमें मीट मसाला डाल दूंगी। मीट मसाला मैं इसमें हाफ पैकेट ही डालूंगी। अब इसमें हल्का सा पानी डाल के मैं इसे एक मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनूंगी। अब मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है तो मैं इसमें अब Mutton को डाल दूंगी।
अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी और इसमें अब पानी डालने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ऑलरेडी काफ़ी पानी है। तो मैं इसे अब सीम में करके थोड़ी देर के लिए पकने दूंगी। मैंने सीटी लगाते टाइम नमक थोड़ा डाला था, इसलिए अभी थोड़ा ही नमक डालूंगी। अब मैं इसे थोड़ा ढक देती हूँ ताकि ये और अच्छी तरह पक जाए। थोड़ा देर ये उबल चुका है। अब इसका ग्रेवी सही है चावल के साथ खाने के लिए। अब बस इसमें थोड़ा सा मैं धनिया पत्ता डाल दूँगी ताकि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाए। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी। अब फाइनली Mutton बन के तैयार हो गया है। अब बस इसे सर्व करना है। Thank you for watching everyone.